हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे कि saturn अगर virgo ascendant के फ़र्स्ट हाउस में बैठा हो तो क्या रिजल्ट देता है। आप यहाँ पे देखेंगे कि virgo में जो saturn बैठा हुआ है, यहाँ पे virgo जो है ओन्ड बाय मरकरी है और मरकरी saturn का फ्रेंड, फ्रेंडली क्या बोलते हैं प्लैनेट है। saturn और मरकरी की अच्छी बनती है यहाँ पे, मतलब saturn और मरकरी आर गुड फ्रेंड्स। लेकिन मरकरी के साथ दिक्कत ये है कि Mercury is a very volatile planet. ये किसी के जहाँ पे होता है, अगर अच्छी जगह बैठा हो तो ये अच्छे रिजल्ट देता है, और अगर ये अच्छी जगह नहीं बैठा हुआ तो ये न्यूट्रल हो जाता है, या जो प्लैनेट अगर पावरफुल दूसरा कोई नेगेटिव प्लैनेट तो उसके ट्रेट्स कभी-कभी ले लेता है, उसके हिसाब से कभी-कभी काम कर जाता है। लेकिन यहाँ पे सबसे बात यह है कि यहाँ पे अगर saturn लगन, लगन में अगर मर्क, लग्नेश ही मरकरी है तो ऑब्वियसली आपके लिए अच्छा ही होगा। अगर कहीं अच्छे हाउस में बैठा है, इलेवेंथ में बैठा है, फिफ्थ में बैठा है, नाइन्थ में बैठा है तो, तो बहुत ही अच्छा रिजल्ट देगा saturn यहाँ बैठा हुआ। लेकिन अगर नहीं भी बैठा तो भी आपके लिए ये पॉजिटिव रिजल्ट देगा, थोड़ा कम देगा लेकिन देगा। अब बात ये आती है कि कैसा रिजल्ट देगा। अब अगर हम यहाँ पे देखें तो saturn यहाँ बैठे हुए थर्ड अपनी थर्ड तीसरी दृष्टि से भाई बहन को देख रहा है, सातवीं दृष्टि से सेवन्थ हाउस को देख रहा है, पति पत्नी बिजनेस, और दसवीं दृष्टि से वर्क को देख रहा है। अब हम सबसे पहले ये देख लेते हैं कि saturn अब saturn खुद के हाउस का क्या हाल है। saturn जो यहाँ बैठा हुआ है उसके खुद का हाउस फिफ्थ हाउस और सिक्स्थ हाउस को रूल कर रहा है इस लगन में। This ascendant has a ruler, Saturn is a ruler of in this ascendant is fifth and sixth house. और फिफ्थ हाउस का ओनर मतलब त्रिकोण का मालिक अगर केंद्र में जाके बैठ जाए या त्रिकोण में जाके बैठ जाए तो अच्छा होता है, ऑब्वियसली बहुत अच्छा होता है। और saturn अगर त्रिकोण का मालिक होकर पहले लगन में बैठ गया है तो ऑब्वियसली ये बहुत ही अच्छा रिजल्ट देगा आपको। फिफ्थ हाउस का ओनर होके अगर फर्स्ट, फ़र्स्ट हाउस में जाके saturn बैठा है तो यहाँ पे आपको क्या बोलते हैं, एजुकेशन में बहुत ही अच्छा, लॉ से आप लॉ पढ़ सकते हैं, लॉ आप बहुत अच्छा करेंगे। आप कोई भी बिज-, आप भी कोई भी एजुकेशन लेंगे वो आप फुलफिल करेंगे, अच्छा करेंगे। बच्चों के साथ आपका बहुत ही अच्छा रिलेशनशिप स्टार्टिंग में रहेगा और ब-, आपके, आपको बच्चों का सुख मिलेगा, अच्छा सुख मिलेगा। आपके अगर आप, आप, आपको छोटे मोटे अगर आप बिजनेस करते हैं, सॉरी कोई आप कुछ भी करते हैं, जैसे कुछ भी आप लॉटरी या कुछ करते हैं, उसमें आपको, आपको अच्छा फ़ायदा मिलेगा। छोटे मोटे ट्रैवल्स या छोटे मोटे कुछ भी आप करेंगे उसमें ल-, अगर अपना लक ट्राई करने का आप कोशिश करेंगे तो उसमें आपको सडन गेन मिलेगा, फ़ायदा मिलेगा। बात ये आ जाती है जी कि यहाँ पे बैठा हो त्रिकोण का मालिक अगर फ़र्स्ट हाउस में बैठा है तो ऑब्वियसली आप अपनी एजुकेशन से अच्छा कमाई करेंगे और एजुकेशन से आपको काफ़ी आप, आपकी पर्सनालिटी में इम्प्रूवमेंट होगा, आप नॉलेजेबल होंगे और उससे आपकी पर्सनालिटी में इम्प्रूवमेंट आएगी। दिक्कत यहाँ पे आ जाती है जी कि saturn मूल, मूल त्रिक-, त्रिकोण का मालिक तो है ही है, लेकिन साइमल्टेनियसली वो सिक्स्थ हाउस का भी ओनर है। अब जब सिक्स्थ हाउस का ओनर हो जाता है तो हेल्थ में आपको थोड़ी प्रॉब्लम रहेगी। मेरे एडवाइस पे आप ज़िंदगी में लोन ना लीजिए। अगर आप लोन लेंगे यहाँ बैठे हुए saturn का, क्योंकि ये फिफ्थ हाउस का भी ओनर है ना, तो फिफ्थ हाउस एक नेगेटिव और पॉजिटिव होगा, तो अगर आपको यहाँ से अच्छा रिजल्ट मिल रहा है और अगर आपने यहाँ के चैनल को चार्ज कर दिया तो ये फिर आपको नेगेटिव रिजल्ट भी देगा। तो आप लोन ना ले तो बेहतर रहेगा। हालाँकि अगर आप लोन लेते हैं तो आप चुका देंगे क्योंकि फिफ्थ हाउस का ओनर है, लेकिन आपको टेंशन रहेगी। अब बात करते हैं कि saturn, saturn के जो एस्पेक्ट्स हैं वो कैसे रहेंगे। अगर saturn फ़र्स्ट हाउस से थर्ड हाउस को देख रहा है, छोटे भाई बहन के साथ आपका रिलेशनशिप अच्छा नहीं रहेगा, because यहाँ पे मार्स का रूलिंग है वो आपके साथ कभी बनने नहीं वाली है। स्ट्रगल आप करेंगे, आपको स्ट्रगल होगी। अगर आप स्ट्रगल करते हैं तो आपको सक्सेस मिलने के चांसेस हैं, लेकिन कम है, क्योंकि अगर आप एजुकेशन से लेके स्ट्रगल कर रहे हैं तो आपको मिलेगा, लेकिन अगर आप ऐसे कोई ज़िंदगी में स्ट्रगल कर रहे हैं, कॉम्पिटिटिव एग्जाम कर रहे हैं, तो हमको मार्स देखना पड़ेगा कैसे हाल पे है। ऑल्दो यहाँ पे बैठा हुआ saturn आपको स्ट्रगल करवाएगा, स्ट्रगल करेगा, रिजल्ट देगा, लेकिन कितना अच्छा देगा उसकी गारंटी नहीं है। अगर कैलकुलेशन से मरकरी अच्छा रहेगा तो हो सकता है जी कि आपको अच्छा रिजल्ट मिल जाए, और मार्स को देखना पड़ेगा। साइमल्टेनियसली यहाँ पे आपका सेवेंथ हाउस का ओनर saturn यहाँ पे सिक्स, फ़र्स्ट हाउस में जाके बैठा है। स्पाउस के साथ आपका रिलेशनशिप थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड रहेगा, वो बहुत समझदार हैं, ठीक है, और आप क्या हैं थोड़े से रिजिड, और वो थोड़ी सी क्या बोलते हैं एरोगेंट, इसलिए क्या है कॉम्प्लिकेशन क्रिएट हो रहा है यहाँ पे, ठीक है। तो आप थोड़ा सा रिजिडनेस कम कर दीजिए, अगर वो अपना थोड़ा सा एरोगेंस कम कर दे तो रिलेशनशिप अच्छा रहेगा। Out of the caste marriage होने के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं, या एक अनऑर्थोडॉक्स मैरिज का रिलेशनशिप का यहाँ पे आपको साइन दिखता है। अब saturn अगर टेंथ हाउस को दृष्टि दे रहा है यहाँ पे, तो फादर के साथ रिलेशनशिप खास अच्छा नहीं रहने वाला है। मरकरी अगर अच्छा बैठा है तो शायद फादर के साथ थोड़ा बहुत चल जाए, बट दृष्टि दे रहा है saturn यहाँ पे, फादर के साथ अच्छा रिलेशनशिप नहीं रहेगा। और शायद आप जॉब में जाने की सोचें, लेकिन आप जॉब करने में इंटरेस्टेड हो नहीं हो, मरकरी को देख के होगा। जॉब आप कर सकते हैं, वैसे आप जॉब करेंगे आपको फ़ायदा मिलेगा। saturn आपको गवर्नमेंट, अगर मरकरी स्ट्रांग बैठा है तो आपको गवर्नमेंट जॉब प्रोवाइड कर सकता है। saturn यहाँ बैठा हुआ गवर्नमेंट जॉब की काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी क्रिएट कर सकता है, लेकिन आपके फादर के साथ रिलेशनशिप का गारंटी नहीं होता है। साइमल्टेनियसली मरकरी को देखना पड़ेगा तभी इसकी गारंटी होती है। अदरवाइज़ आप बिजनेस करेंगे तो अच्छा रहेगा, एजुकेशन आपका अच्छा, एजुकेशन से रिलेटेड आप कुछ भी काम करेंगे तो आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। तो ये प्रेडिक्शन रही मेरी saturn की, अगर लियो सॉरी virgo ascendant में अगर saturn हो तो क्या रिजल्ट देगा। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा और सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को। Thank you.